Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Apna Desi kitchen. तो आज हम बनाएँगे बहुत ही आसानी से बनने वाला नाश्ता जो कि इंदौर में खाया जाता है, जिसे कहते हैं पोहा, और बहुत ही आसानी से और बहुत कम चीज़ों से बनाया जा सकता है इसको। तो आइए चलिए देखते हैं किस तरह मैंने इसको बनाया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया था 300 ग्राम के करीब पोहा, तीन से चार लोगों के लिए बनाने के लिए। और उसमें आ, मतलब उसको चेक भी कर लिया था कि इसमें कोई कंकड़ वगैरह तो नहीं है, और थोड़ा सा पानी डाल के इसको हाथ से चला लिया है और तुरंत ही इसका जो पानी है वो ड्रेन कर देना है। इसको भिगो के नहीं रखना है, अदरवाइज़ ये ज़्यादा फूल के और मैश हो जाएँगे। तो ये देखिए इसका पानी निचोड़ मतलब कि निकाल दिया है मैंने। और इसमें मिला दूँगी अभी मैं इस स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा मिलाऊँगी आधा चम्मच के करीब चीनी, क्योंकि इस डिश में चीनी अगर हम डालते हैं तो इसका जो टेस्ट है वो ही इन्हेंस हो जाता है। और इसको चम्मच की सहायता से हल्के हाथों से हम मिलाएँगे ताकि ये जो है टूटे नहीं और खिले खिले बने। तो यहाँ पे देखिए ये भिगा के इसको मैं थोड़ी देर के लिए रख दे रही हूँ, पाँच दस मिनट के लिए। और यहाँ लिया है मैंने बारीक कटा प्याज, बारीक कटे हरी मिर्च और थोड़े से कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ता इस डिश के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और यहाँ मैं लिए हैं मूंगफली के दाने। और फिर उसके बाद मैंने राई ली थी यहाँ पे थोड़ी सी। और यहाँ पे चढ़ा दूँगी मैं कढ़ाई सबसे पहले गर्म होने के लिए। कढ़ाई को हम अच्छे से हीट करेंगे। जैसे ही कढ़ाई गर्म होगी तो हम इसमें डालेंगे ऑयल। दो छोटे चम्मच के करीब ऑयल डालना है। मैं यहाँ सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ, अगर आप चाहें ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डाल दिया मैंने मूँगफली। मूँगफली को अच्छे से हम बिल्कुल भून लेंगे ताकि अंदर तक रोस्ट हो जाए। इसको भून लूँगी मैं चलाते हुए। तो चलिए झटपट से भून लेती हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने भून के इसे एक थाली में निकाल दिया ताकि ये ठंडे हो जाएं और कुरकुरे हो जाएं। और इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और कढ़ाई में। और सबसे पहले इसमें डालूँगी जो राई रखी हुई है मैंने, राई को डाल देंगे। राई डालूँगी जितना ज़रूरत है उस हिसाब से, और इसको चटकने देंगे। जैसे इसमें चटकने की आवाज़ आने लगे तो इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च।
और मिर्ची को अच्छे से भूनेंगे हल्का सा और फिर इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ते। जो कड़ी पत्ते मैंने रखे थे उसको मैंने बारीक काट लिया था और अभी उसको डालूँगी। जो कड़ी पत्ते का फ्लेवर है ये पोहे में बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ डाल दिया है मैंने और इसको हल्का सा भून लेंगे भून लेंगे अच्छे तरीके से और इसमें थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी डालूँगी मैं। तो यहाँ हल्दी पाउडर देखिए थोड़ा सा डाला है ताकि कलर आए, ज़्यादा नहीं डालना है, अदरवाइज़ टेस्ट ख़राब होने लगता है। तो यहाँ डाल दिया है। और यहाँ पे पोहे रखे तो देखिए एकदम खिले खिले से हो गए हैं, पानी पूरा सोख लिया है इसने। अब इसको डाल के हम चला देंगे अच्छे से, अच्छे तरीके से चलाना है इसको ताकि जो हल्दी है वो मिक्स हो जाए और बाकी सारी चीज़ें भी। तो यहाँ देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया था धीमे आंच पर चलाते हुए। और यहाँ डाल दिया है मैंने मूंगफली और डाल के चला दूँगी इसको अच्छे से। और ये सारा जो प्रोसेस है हमें धीमी आंच पे करना है, ये फ्लेम ज़्यादा हाई करके नहीं करना है। तो यहाँ पे इसे सर्व कर रही हूँ। इस पे ऊपर से मैं थोड़ा सा नमकीन डाल रही हूँ, आप चाहे सेव वाली नमकीन डाल सकते हैं। थोड़ा सा प्याज डालूँगी और एक आधा नींबू का रस और रेडी है हमारा ये हेल्दी नाश्ता। तो मुझे बताइएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye. मिलते हैं आपसे अगले।